नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं आचार्य आशीष सेमवाल आपके चैनल Astro kalganana में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज मैं आपके सामने एक नया विषय, नया सब्जेक्ट, नया अध्याय लेके आया हूं। आपके भाग्य में है सरकारी नौकरी का योग। क्या आपके भाग्य में है सरकारी नौकरी का योग? इस विषय पे मैं आज चर्चा करने वाला हूं। लग्न कुंडली को आधार मान करके मैं आपके सामने आज सरकारी नौकरी के योग पर चर्चा करने वाला हूं। अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना ना भूलें। चलो शुरू करते हैं आज का विषय। सर्वप्रथम ये लग्न कुंडली है जो आपकी जन्म कुंडली होगी, उसके आधार पर मैं यह आपको सरकारी नौकरी के योग के बारे में बता रहा हूं कि सरकारी नौकरी का योग बनता कैसे है। पहले भी मैं बता चुका हूं, ये प्रथम भाव है, ये द्वितीय भाव है, ये पहला घर है, ये दूसरा घर है, ये तीसरा घर है, ये चौथा घर है, ये पांचवा है, ये छठा है, ये सातवां है, ये आठवां है, ये नौवां है, ये दसवां है, ये ग्यारहवां है, ये बारहवां घर है। बारह हाउस होते हैं, बारह भाव होते हैं, बारह घर होते हैं और बारह ही राशि होती हैं। ये लग्न है और यहाँ पे आपका कोई सा भी अंक हो सकता है, एक भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, पांच भी हो सकता है, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, इनमें कोई सा भी आपका लग्न हो सकता है। ठीक है, लग्न हर एक व्यक्ति के अलग अलग ही होते हैं कहीं, इसलिए भाव हमेशा सेम रहते हैं, हम भाव जो है बदलते नहीं, इसलिए आपको भाव पर पकड़ होनी चाहिए कि ये प्रथम भाव है, ये द्वितीय भाव है, दूसरा घर है, तीसरा घर है, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारह, बारह। तो ये ये इसको लग्न कहते हैं, इसमें ये लग्न है। ठीक है, और इन भावों को पहले हाउस को, पहले घर को, चौथे हाउस को, चौथे घर को और सातवें घर को और दसवें घर को केंद्र कहते हैं। इन भावों को क्या कहते हैं? केंद्र कहते हैं। ये पंचम भाव हो गया, ये नवम भाव हो गया, ये धन का भाव द्वितीय भाव हो गया और ये आय का हो गया। ठीक है, इन भावों से जाना जाता है कि आपकी सरकारी नौकरी का योग बनता है कि नहीं बनता है। जो सरकारी नौकरी देने वाले ग्रह हैं, सूर्य है, गुरु है, मंगल है, चंद्रमा है और शनि है, बुध है, ये सरकारी नौकरी को देते हैं ये ग्रह। उनमें सबसे प्रधान ग्रह जो है सूर्य, मंगल और गुरु को माना गया है। अगर ये ये ग्रह केंद्र में हो जाएं, इन भावों में हो जाएं, पहले हाउस में हो जाएं, चौथे हाउस में हो जाएं, सातवें हाउस में हो जाएं या दसवें हाउस में हो जाएं, तो सरकारी नौकरी का योग प्रबल बनता है। मैं समझा दूं आपको, अगर सूर्य केंद्र में, पहले हाउस में, इन चौथे में, सातवें में और दसवें हाउस में एक अंक लिखा हो या पांच अंक लिखा हो इनमें कहीं, तो उनमें सूर्य बैठे हुए हों। इस हाउस में, इस हाउस में, इसमें कहीं पे भी एक लिखा हो उसमें सूर्य बैठा हो, या यहाँ लिखा एक इसमें सूर्य बैठा हो, या यहाँ लिखा हो, या यहाँ लिखा हो, या पांच भी लिखा होगा इनमें, या या मेष राशि एक अंक जो होती है मेष राशि की होती है और पांच पांच अंक सिंह राशि की होती है। तो ये अंक केंद्र के भाव में बन लिखे हुए हों और उसके ऊपर सूर्य ग्रह हो, उन राशियों में सूर्य ग्रह हो तो सरकारी नौकरी का योग, प्रबल योग बनता है। ठीक है। और दूसरे में बता दूं, जो सूर्य है अगर वह मंगल की राशि में बैठ जाए, गुरु की राशि में बैठ जाए, यानी कि वृश्चिक राशि में बैठ जाए और मेष राशि में बैठ जाए और धनु में बैठ जाए और मीन में बैठ जाए, केंद्र में बैठ जाए, तब भी आपकी सरकारी नौकरी का योग बनता है। ठीक है। अब दूसरे में केंद्र के भाव में, मैं बार बार बता रहा हूं, केंद्र के जो भाव हैं, ये पहला हाउस है, ये चौथा है और ये सातवां है, ये दसवां। इसमें मेष राशि में, वृश्चिक राशि में और मकर राशि में, यानी कि एक अंक में, आठ अंक में और दस अंक में मंगल ग्रह बैठे हों तो भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। और इन्हीं भावों में केंद्र के जो भाव हैं, पहले घर में, चौथे घर में, सातवें में, दसवें में, धनु राशि में यानी कि नौ अंक में, मीन राशि में यानी कि बारह अंक में, कर्क राशि में यानी कि चार अंक में देवगुरु बृहस्पति भी केंद्र में बैठे हों तब भी सरकारी नौकरी का प्रबल योग बनता है। और चंद्रमा चंद्रमा कर्क राशि में या वृषभ राशि में केंद्र में बैठे हुए हैं और इन पर शुभ ग्रह यानी देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि हो तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। और शनि ग्रह तुला में, मकर में और कुंभ में यानी कि सात अंक में, दस में, ग्यारह में केंद्र में बैठे हुए हों और शुभ ग्रहों की इन पर दृष्टि बनी हुई हो, या और केंद्र में मंगल हो या सूर्य हो, अन्य ग्रह भी केंद्र में हो और शुक्र ग्रह की इन पर दृष्टि संबंध हो तो तब भी सरकारी नौकरी का योग प्रबल बनता है। ठीक है। अब मैं आपको बताऊं, सूर्य पंचम में हो, सूर्य द्वितीय भाव में हो, भाग्य में हो या आय में हो, इन भावों में भी सूर्य हो तब भी सरकारी नौकरी का प्रबल योग बनता है। ठीक है। और कभी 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 होता है छठे भाव का सूर्य भी सरकारी नौकरी को देने वाला बनता है। यहाँ देव गुरु बृहस्पति अपनी ही राशि में बैठे हुए हों और केंद्र यहाँ से देवगुरु बृहस्पति की पंचम दृष्टि यहाँ बनती है और यहाँ पे मंगल ग्रह बैठे हुए हैं या सूर्य ग्रह बैठे हुए हों, दृष्टि संबंध बन जाता है, तो यहाँ से भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। तो वह बड़े उच्च उच्च पद पर तो नहीं जा पाता है, प्राइमरी का टीचर बन जाता है, छोटे पदों पर वह सरकारी नौकरी में कार्यरत होता है। ऐसा व्यक्ति जैसे छठा सूर्य छठा सूर्य भी हो, छठा देवगुरु बृहस्पति भी हो, ऐसे व्यक्ति बड़े पद पे तो नहीं जाते लेकिन छोटे पद पे वह कार्यरत रहते हैं। ठीक है, अब मैं आपको एक योग और बता देता हूं। केंद्र में चंद्र गुरु की युति हो तभी सरकारी नौकरी का योग बनता है। केंद्र मतलब पहले हाउस में, चौथे हाउस में और सातवें में और दसवें घर में चंद्र गुरु की युक्ति हो या दृष्टि संबंध हो तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। और चंद्रमा मंगल का योग हो तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। यानी कि चंद्र मंगल यहां बैठे हुए हों या यहां बैठे हुए हों तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है, या दृष्टि संबंध हो तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। अब मैं आपको बता दूं, पंचपुरुष नामक राजयोग जो कहे जाते हैं, रोचक रोचक, हंस, सस, मालव्य, भद्र, अगर ये ये योग भी केंद्र में बनते हों तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। जैसे मंगल ग्रह एक अंक में, आठ अंक में और दस अंक में केंद्र में हो जाए तो रोचक योग बनता है और रोचक योग में भी सरकारी नौकरी का प्रबल योग बनता है। हंस योग बना हो, देवगुरु बृहस्पति चार अंक में, नौ अंक में और बारह अंक में गुरु ग्रह बैठे हुए हों केंद्र में, तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है, वो हंस योग बनता है। सतपुरुष नामक राजयोग जो है, अगर मकर राशि में, कुंभ राशि में, तुला राशि में शनि ग्रह बैठ जाएं केंद्र में, तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। उसमें दृष्टि संबंध भी देखी जाती है। तो और मालव्य योग भी अगर केंद्र में बनता है, वृषभ राशि में, तुला राशि में और मीन राशि में शुक्र ग्रह अगर केंद्र में बैठ जाए दो सात बारह अंकों में केंद्र में, तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। और भद्र पुरुष नामक राजयोग जो है, मिथुन राशि में और कन्या राशि में बुध अगर केंद्र में बैठ जाए तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। इसमें और ग्रहों की भी युति देखी जाती है, ठीक है, इन योगों के साथ साथ। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कुछ लग्नों के हिसाब से कुछ योग बताने जा रहा हूं। मेष लग्न से लेकर के और मीन लग्न पर्यंत मैं आपको कुछ योग बताने जा रहा हूं। अगर ये आपकी कुंडली में बनते हैं तो राजयोग बनता है। जैसे मेष लग्न की कुंडली हो, एक अंक यहाँ पे लिखा हुआ हो और क्या हो, सिंह का सूर्य हो। कहने का तात्पर्य है सिंह का सूर्य कैसे बनेगा, पंचम में सूर्य हो, यहाँ यहाँ पांच अंक आ जाएगा, यहाँ सूर्य ग्रह बैठे हुए हैं और मकर का मंगल हो तो मंगल यहाँ बैठा होगा, दस अंक यहाँ लिखा होगा तो मंगल यहाँ हो, तब भी क्या हो, मेष लग्न वालों का ऐसी युक्ति बन जाए तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। दो अंक लिखा मैंने वृषभ, वृषभ लग्न, यहाँ दो अंक लिखा हुआ हो और वृषभ राशि के शुक्र हो, कुंभ का शनि हो, कुंभ का शनि होगा उसका मतलब कहाँ होगा, दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस और ग्यारह, यहां शनि ग्रह बैठे हुए हों तब तब भी सरकारी नौकरी के वृषभ वृषभ लग्न वालों के कुंडली वालों के लग्न वालों के योग बनता है। ठीक है, अब मैं मिथुन लग्न वालों के बारे में बता रहा हूं। तीन अंक यहां लिखा हुआ हो और धनु का गुरु हो, या यहां तीन अंक लिखा हुआ हो और तीन चार पांच छह सात आठ नौ, यहां नौ अंक होगा उसके बाद। और यहाँ क्या बैठे हुए हो, देवगुरु बृहस्पति बैठे हुए हो और मेष का सूर्य हो, तो मेष का सूर्य जो एक अंक में होगा, नौ दस ग्यारह, नौ दस ग्यारह बारह और एक, तो यहां क्या हो, मंगल ग्रह यहां भी बैठा हो तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। ठीक है, और उसके क्योंकि यहां से पंचम दृष्टि का संबंध बन जाता है, एक दो तीन चार पांच सरकारी नौकरी का योग बनता है। ये अन्य योग बता रहा हूं मैं हर एक लग्न में, ये मिथुन लग्न का योग बताया मैंने आपको, तो यहां मैंने लिखा हुआ आप देख लेना बाद में। और कर्क लग्न में यानी यहाँ के चार चार अंक लिखा हुआ हो और वृषभ वृषभ का चंद्रमा हो, कहने का तात्पर्य यहाँ चार होगा तो चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक और दो, माने एकादशमा चंद्रमा हो, दो यहाँ वृषभ राशि का चंद्रमा यानी कि दो अंक का चंद्रमा यहाँ बैठा हुआ हो और मेष का सूर्य हो, यानी कि तात्पर्य है यहां सूर्य होगा, मेष राशि यहां बनेगी, मेष का सूर्य हो तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। कर्क कर्क लग्न वालों के लिए मैंने बताया। और अब सिंह लग्न की, सिंह लग्न यहाँ यहाँ पांच पांच अंक लिखा हुआ हो और मेष का सूर्य हो, तो मेष का सूर्य कहाँ होगा, पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक, यहाँ सूर्य हो, भाग्य में सूर्य हो, सिंह का मंगल हो, तो सिंह का मंगल कहाँ होगा, लग्न में ही होगा, क्योंकि यहाँ सिंह लग्न कुंडली है तो यहाँ पांच अंकों का, तो यहाँ मंगल होगा, तब भी राजयोग जो सरकारी नौकरी का योग बनता है। अब मैं बताने जा रहा हूं कन्या लग्न की, यानी यहाँ छह अंक लिखा हुआ हो, छह अंक की कुंडली हो, यानी कन्या लग्न की कुंडली हो और मिथुन का बुध हो, तो मिथुन का बुध कैसा होगा, छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो और तीन, यहां क्या हो, तीन अंक लिखा हुआ और बुध ग्रह यहां बैठा हुआ हो, ठीक है, और वृषभ का चंद्रमा हो, तो यहां पे वृषभ राशि बनेंगे, तो ये चंद्रमा यहां हो तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। किस लग्न में, कन्या लग्न में। कन्या लग्न में यहाँ बुध बैठा हो, यहाँ चंद्रमा बैठा हुआ हो, तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। अब मैं तुला लग्न की बात करता हूं। तुला लग्न में मेष का सूर्य हो, तो यहां सात अंक लिखा होगा, तो सात आठ नौ दस ग्यारह बारह एक, तो यहां एक अंक होगा, सूर्य यहां बैठा हुआ होगा, तुला लग्न की बात कर रहा हूं, और कर्क का चंद्रमा हो, एक दो तीन और चार चंद्रमा यहाँ पे होगा, तब भी आपकी सरकारी नौकरी का योग बनता है। किसके? तुला लग्न में। ये अलग योग बता रहा हूं मैं आपको। और वृश्चिक लग्न की कुंडली होगी तो वृश्चिक का मंगल होगा, यानी कि मंगल लग्न में बैठा हुआ होगा, वृश्चिक लग्न में मंगल लग्न में बैठा होगा, और सिंह का सूर्य होगा, तो सिंह का सूर्य कहाँ होगा? आठ नौ दस ग्यारह बारह एक दो तीन चार पांच, यहां सूर्य हो, सूर्य यहां बैठा हो तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। और यहाँ स्थान परिवर्तन योग भी अगर आपस में हो तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है, किसी वृश्चिक लग्न में, ठीक है। अब मैं बताने जा रहा हूं धनु लग्न के बारे में। यहाँ नौ अंक लिखा हुआ हो, नौ अंक अंक की कुंडली हो और मीन का गुरु हो, तो नौ दस ग्यारह बारह, यहाँ देवगुरु बृहस्पति बैठे हुए हैं बारह अंक में, मीन अंक में, और सिंह का सूर्य हो, तो कहने का तात्पर्य है एक दो तीन चार पांच भाग्य में सूर्य ग्रह बैठे हुए हो तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। किस लग्न में? धनु लग्न में। अब मकर लग्न की बात करें, यहाँ दस अंक लिखा हुआ होगा और मकर का शुक्र होगा, माने लग्न में ही शुक्र ग्रह बैठे हुए होंगे और तुला तुला का शनि होगा, तो मकर यहाँ होगा तो दस ग्यारह बारह एक दो तीन चार पांच छह सात, या शनि ग्रह बैठा हुआ होगा तब भी आपके सरकारी नौकरी के योग हैं। इस मकर लग्न में समझ लीजिएगा आप कि मकर लग्न जो दस दस अंक यहाँ लिखा होगा तो यहाँ क्या बैठे हुए हैं? शुक्र ग्रह बैठे हुए हैं, और सा, सात अंक में शनि ग्रह बैठे हुए हों तब भी तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। अब मैं बताने जा रहा हूं ग्यारह अंक की कुंडली का कुंभ लग्न के बारे में। अगर यहाँ कुंभ लग्न हो और वृश्चिक का मंगल हो तो वृश्चिक का मंगल आएगा यहाँ, यहाँ से गिने ग्यारह बारह एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो वृश्चिक का मंगल यहाँ हो जाएगा। और सिंह का सूर्य हो तो जो सिंह राशि बनेगी यहाँ बनेगी ग्यारह बारह एक दो तीन चार पांच, तो यहाँ जो है सिंह पांच अंक आएगा। यहाँ सूर्य बैठे हुए हैं और साथ में यहाँ शनि बैठे हुए हैं, यहाँ तुला राशि में भाग्य में शनि बैठे हुए उच्च के, तब भी सरकारी नौकरी का योग बनता है। किस लग्न में? कुंभ लग्न में। और लास्ट लग्न के बारे में बता रहा हूं, मीन लग्न वाले सुन ले। मीन लग्न में भी सरकारी नौकरी का कुछ अलग योग बता रहा हूं मैं। यहाँ पे मीन लग्न हो और धनु का गुरु हो तो मीन लग्न होगा तो बारह यहाँ होगा, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और नौ, यहाँ पे देव गुरु बृहस्पति नौ अंक में बैठे हुए हों और वृश्चिक का मंगल हो, यानी कि भाग्य में मंगल ग्रह बैठे हुए हों, यहाँ मंगल ग्रह बैठे हुए हों और मेष का सूर्य हो, सूर्य कहाँ होगा? यहाँ होगा, तब भी सरकारी नौकरी का योग है मीन लग्न में, ठीक है। तो ये बताया मैंने द्वादश बारह लग्नों में सरकारी नौकरी के योग, आप इस इसमें देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले ले लीजिए ले लीजिएगा आप आप इसमें देख लीजिएगा और स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। मैंने जो लिखा हुआ है सारा ये बारह लग्नों के बारे में लिखा हुआ है, आप इससे देख करके आप जान सकते हैं। जो मैंने लिखा हुआ हर एक लग्न में मैंने सरकारी नौकरी का योग बताया हुआ है और प्रबल योग मैंने पहले बताया था योग के बारे में, वो मैं आपको बता चुका हूं, ठीक है। तब तक के लिए मुझे इजाजत दीजिएगा। नमस्कार, जय माता दी।